हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। देखिए आज हम आपको अपनी छोटी सी प्यारी सी नन्ही मुन्नी गुड़िया रानी से मिलवा रहे हैं। ये हमारी छोटी सिस्टर की बेटी हुई है, जो कि आज बारह तारीख को हुई है फ्रेंड्स। तो देखिए कितनी सुंदर है, आंखें बंद किए हुए हैं और हमारे आयुष्मान बड़े प्यार से देखो गोदी में लिए हुए हैं, खिला रहे हैं इनको। इनको बहुत शौक है छोटे बच्चों का और इनको छोटी सी प्यारी सी बहन भी मिल गई है, तो ये बहुत खुश हैं। ये हमारी बहन की बेटी है। इनको एक बेटा पहले से था, तो इनकी इच्छा थी कि इस बार इनको बेटी हो। तो देखिए भगवान ने इनकी सुन ली और इनको बेटी दे दी। और इनको अभी ग्लूकोज चढ़ रहा है, इनका ऑपरेशन हुआ है, ऑपरेशन से बेटी हुई है। तो फ्रेंड्स तबीयत इनकी थोड़ा सही नहीं थी, इसलिए नॉर्मल डॉक्टर ने बोला था कि नॉर्मल नहीं हो पाएगा। इनका बीपी बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ था, इसी वजह से डॉक्टर ने ऑपरेशन किया है। तो अब ये भी ठीक हैं और बेटी भी ठीक है पूरी तरह से, दोनों लोग अच्छे हैं। अभी इनको ग्लूकोज चढ़ रहा है, इनकी जो दवाइयाँ हैं अभी चलेंगी तीन चार दिनों तक, ये अभी हॉस्पिटल में एडमिट रहेंगी। और हम लोग सब लोग बेटी को पाकर बहुत खुश हैं, क्योंकि हम भी चाहते थे कि इस बार इनको बेटी हो जाए, एक बेटा और एक बेटी इनको हो जाए। तो भगवान ने हमारी सुन ली और इनको बेटी दे दी है। तो ये हमारी सबसे छोटी वाली सिस्टर है जो कि गोदी में लिए हुए हैं, बिटिया को संभाले हुए हैं। और अभी इनको थोड़ा सा ग्लूकोज चढ़ने की वजह से चेहरे पर स्वेलिंग आई हुई है। आप लोग देख सकते हैं कि चेहरा बहुत ज़्यादा सूजा हुआ है। तो डॉक्टर का कहना है कि ये ग्लूकोज की वजह से सूजन आई है और ये धीरे-धीरे अपने आप एक दो दिन में ख़त्म हो जाएगी। तो कुल मिलाकर बेटी और माँ दोनों लोग ही ठीक हैं, बहुत अच्छे हैं, सब लोग बहुत खुश हैं बेटी पाकर। सबसे ज़्यादा हमारे आयुष्मान खुश हैं। और बेटी बहुत सुंदर है, बहुत गोरी है, बहुत अच्छी है, बिल्कुल अपने भाई की तरह है। देखिए कैसे सो रही है। ठंड का मौसम है फ्रेंड्स, ठंड बहुत ज़्यादा है, तो बच्चों के लिए तो बहुत ही ज़्यादा ठंड है। जब बड़े इस सब इस वक्त ठंडी से परेशान हैं तो ये तो छोटा बच्चा है। तो देखिए कितने ढेर सारे कंबल के अंदर इनको किया गया है ताकि इनको ठंड ना लगने पाए। दो कंबल हैं, दोनों कंबल को अच्छे से फोल्ड करके इनको ढक लिया गया है और अच्छे से गोदी में बिठाया जा रहा है। इनको लिटाया भी नहीं गया है। रात से इनको गोदी में लेकर ही बैठी हुई हैं क्योंकि ठंड का मौसम है और बच्चों को ठंड बहुत जल्दी लगती है। डॉक्टर ने भी बोला है कि नवजात शिशु को ठंड से बचाना बहुत ज़रूरी है, इसलिए हम सब लोग इनको बचाने का प्रयास कर रहे हैं ठंड से। और आज ये हमारी भतीजी जो हमारी छन छन है वो भी आई थी भाभी के साथ। ये तीन महीने की पूरी हो गई हैं और आज ये हमारे घर आई थी घूमने। तो देखिए ये आप लोगों को देख रही हैं। मैंने आपका इनका छोटा पहले भी वीडियो बनाया था, जब इनका जन्म हुआ था वो भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था। तो देखिए उस टाइम किस तरह की लग रही थी और इस टाइम ये कैसे लग रही हैं, तो काफ़ी चेंज हो चुकी हैं पहले से। जब ये हुई थी तो भी इनका चेहरा बिल्कुल चेंज था और अब इनका चेहरा पूरी तरह से चेंज हो चुका है। ये हमारी भाभी हैं जो कि बिटिया को कपड़े पहना रही हैं और ये आई थी आज, तो बिटिया भी आई हैं, भाभी आई हैं, भैया आए हैं, तीनों लोग आए हुए हैं। तो देखिए ये कपड़े पहन रही हैं।